रिस्मी करते हैं क्या मैसी नहीं से सोशल डिमोक्राटिक पार्टी अफ इंडिया आज तुर्थ यह जो प्रेस कांफरेंस बुलाई है उर्दो मीडिया हजरात की जैसे ही जुमा की रात में जो एक डिसिशन आया है वो डिसिशन क्याबिनेट की तरफ से करनाडगा क्याबिनेट की तरफ से बहुती फिर्खा वराना डिसिशन है जो मुसल्मानों को टूबी रिजर्वेशन दिया गया था वो रिजर्वेशन को क्याबिनेट ने कैंसल करके वो जो हमारा हक था, वो जो हमारे मूँ से जो रोटी निकाल कर, दूसरे लिंगायत और वकलिगा अफ़ात को दो-दो परसेंट बना कर दिये हैं, तो इसके तालग से Social Democratic Party of India, Bombay सरकार की ये डिसिशन को, Cabinet सरकार की ये डिसिशन को condemn करती है, रिजर्वेशन बहुत important subject है, ये डाकट क्लासेस को socially, economically, uplift करने के लिए दिया जाता है, इसे politics करने के लिए, या वोट हासल करने के लिए नहीं दिया जाता, ये दोगेगोडा जी ने अपने चीफ मिनिस्टर के जमाने में, उन्होंने ये 4% मुसलमानों को रिजर्वेशन दिय गया है, वो सही है, उसके बाद दो कमिशन बिठाये गए, एक वेंकट स्वामी कमिशन और चिन्नकपार एड़ी कमिशन, ये दोनों कमिशन ने भी अवाज़े किया कि ये जो रिजर्वेशन दिया गया है, वो सही है, चुनकि वो रिजर्वेशन मजभ की बन्याद पर नही educationally, politically, economically immorate uplift करने की बहुत सफ़ जरुवत है लेकिन ये तमाम commission reports होने के बावजूद, रंगराथ विश्रा के फर्माईश होने के बावजूद यहां पर इस तरीके की politics वो भी ऐसे वक्त में जहां पर दो-चार दिन के अंदर product conduct आने वाला है, और दुबारा सरकार election को जाने वाली है, ऐसे वक्त में, ये खौम को खुश करने के लिए, दूसरे खौम की रोटी खिंचना, उनके पैट पर लात मारना, और वो मजलूम और बेजबान खौम को बार बार सताना, ये बिल्कुल सही नहीं है Social Democratic Party of India इसे कंडम करती है और कल इत्वार और पूरे करनटगा में रियासतगीर पैमाने पर हम एहतजाज कर रहे हैं खानुनी लडाई भी हम लड़ेंगे, रास्तों पर भी हम उतरेंगे, ये हमारा जमूरी हक है रास्तों पर उतरना एहतजाज करना, ये हमारा constitutional right है, हम Social Democratic Party of India के बैनर से हम तमाम अवाम को गजारिश करते हैं और लेक मेंडेट जो भी secular अवाम है, secular activist हैं हमारे हिंदू भाई हैं, और जो समाज में इंसाफ हाइं करना चाहते हैं social justice की बात करना चाहते हैं ऐसे तमाम हज़रात से गुजारिश है कि ऐसे वक्त में अपना stand क्लियर करें Congress और JDS इनकी भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि अपने leaders की ओपर जब भी कोई हालात आते हैं तो फोरण जिस तरीके से रास्तों पर उतरते हैं उससे ज्यादा उनकों leader मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि बहुत ही जिम्मदारी के साथ हमारा रोल में भाना जरूरी है यह रमजान का महिना है तमाम अपने अपने आमाल में बिज़ी हैं फिर भी मुझे मालम हुआ है कि अलग अलग जगा पर उल्मा एकराम और मुक्तलिक तंजी में सियासी हज़रात मीटिंग्स किया है मीटिंग्स से समिनार से ज्यादा इसे जो है अपना घुसे का इजहार करने के लिए जो भी दस्तूर ने कांस्टिटूशन ने मौखे परहां के हैं पीसफुली वा तमाम मौखों को हमें इस्तमाल करना है खानूनी लडाई लड़ने के लिए जो लीगल पैनल बनाया जा रहा है जो कोट का द्राजा कटकराने की बातें कर रहे हैं हम भी उसमें शरीक हैं हम भी उसमें शरीक रहेंगे इसी तरीके से सोशल डेमाप्रेटिक पार्टी अफ इंडिया तमाम सियासी और समाजी रहनों से और मज़भी रहनों से घुजारिश करता है कि इसको बहुत सीरियस ले ये मैनाटीस के साथ खुस्वार मुसलमनों के साथ बार बार धोका हो रहा है ये और मज़ीद धोका हुआ मैं ने इहतजाज की बात किया और बार बार ये बताया मैं पीसफुली जैसे इस सोशल डेमाप्रेटिक पार्टी अफ इंडिया का सब्वेट आता है तशद्दुद में इसे लिपेटने की बार बार कोशिशे मीडिया की तरफ से भी होते हैं डिपार्टमेंट की तरफ से भी होते हैं सोशल डेमाप्रेटिक पार्टी अफ इंडिया अब तक जितने भी हतजाजात किया है वो बहुत ही पीसफुली है और हम constitution पर line order पर हम इबान रखते हैं तो peacefully यह protest होगा, statewide रहेगा, पूरे डिस्टिकों में, पूरे असंबलियों में हमारा हितजाच कल और परसुन दर्ज होगा. जो जो तबखाते बेदार हैं, वो बेदार तबखाते यह reservation के मुतालिबे में, बहुत पहले से इहतिजाजाच कर रहे हैं, बार बार सरकार के पास जाते हैं, मेमरिडम देते हैं, वो जिस तरीके से उदर एक lobby करना है, जिस तरीके से pressure create करना है, वो करते हैं, लेकिन मुसल्मानों के पास pressure group ने है, चापलूशी करने की बहुत ज्यादा आदते हैं, उनको ब पार्टी आफ इंडिया, पूरे ख़ूम से उम्मीद करता है, कि इसमें सिर्फ मुसल्मान आगे नहीं रहेगा, तमाम टबखात इंसाफ के लिए अपने अपने आवाज और हितजाच दर्श कराएंगे, बहुत सुफेद जूट है, बहुत बड़ा मजाख हैं, आप वो जो एकनामिकली वीकर सक्षन की जो बात हो रही है, आप डाटा उठा कर देखें, इंडिया के 95% लोग उसमें आएंगे, 95% लोग अपने आपको एकनामिकली वीकर सक्षन केते ही, वहाँ जाकर आपको रिजर्वेशन कैसे मिल सकता है, मुसल्मानों की इसलिए रिजर्वेशन करके, कमजोर करके, पस्मांदा करके, इंडिया को करना डगा को हम तरक्याफ़ा नहीं बना सकते हैं, इसलिए वह रिजर्वेशन दिया गया था, अब जो रिजर्वेशन निकाला गया है, वह एक सियासी चाल है, हम कोट को जाएंगे, और कांस्टिटिशन में जितने को को अवाप पाई